नमस्कार मेरे भाई, मैं अनिल कुमार आप सभी को टेन की सीरीज करता हूँ। तो आप सब लोग उम्मीद करता हूँ पढ़ाई लिखाई आपकी अच्छी तरीके बेहतर तरीके से आप इन सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है मेरे भाई, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। अभी आप सोचो सवाल है भाई, वो सवाल हैं जो ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं या ज़्यादातर रिपीट, कुछ नए सवाल रहते हैं उनको भी हम लेकर आते हैं, नए सवाल और प्लस ज़्यादा रिपीट। ये मान के चलिए अगर ये सीरीज आप देख रहे हो, जब आप किसी भी एग्जाम में बैठोगे तो यहीं से आपको सवाल देखने को, हाँ ये भी बताया था, ये भी बताया था, पाँच पाँच मिनट का भी रिवीजन करते चलते कई क्वेश्चन हमारे ठीक हो जाते। देखिए जी आज का अट्ठानवे सौ की राशि छः वर्षों में सैंतालीस सौ चार का साधारण ब्याज मिलता, प्रति वर्ष ब्याज। कोई ब्याज की दर, साधारण ब्याज क्या होता है? मूलधन गुणा दर। मूलधन कितना है जी? दर कितना है जी? निकालना, और समय कितना है जी? छः और बटे सौ बराबर किसके मेरे भाई? बराबर है जी सैंतालीस जी। अब ये आपको हल कर लेना, तो हल करें जी कैसे करें, ठीक है। दो जीरो दो जीरो चौदह से काटते हैं, चौदह ती बयालीस पाँच, चौदह चौका छप्पन नहीं जी, चौदह ती बयालीस, और देखिए अगर मैं कहूँ चौदह से सात, सत्ते अट्ठानवे, तो काटते हैं चौदह बयालीस पाँच और चौदह ती बयालीस आठ, चौदह सिंह, ठीक है, सात चौक अट्ठाईस, सात से काटेंगे अट्ठाईस, और जी सात अट्ठे छप्पन, छः से काट देंगे छः अट्ठे अड़तालीस, यानी कि आठ परसेंट दर निकल, आठ परसेंट हमारी दर निकल कर आई। बड़ा आसान सा ऐसे सवाल हर एक एग्जाम में पूछे। और सवाल देखिए, बयालीस सौ की एक राशि साधारण ब्याज से तीन वर्षों में फाइव जीरो एट टू यानी कि पाँच हजार बयासी हो जाती है ब्याज की बात। तो वही कहानी, यानी कि पाँच हजार बयासी थी हो जाती है, धनराशि थी बयालीस सौ राशि थी, तो ब्याज कितना मिला भाई? दो आठ और दस में से दो बयासी, आठ सौ बयासी ब्याज मिला। जब आठ सौ बयासी ब्याज मिला मेरे भाई, धनराशि थी राशि थी बयालीस सौ, आठ सौ बयासी का ब्याज तो क्या होता? मूलधन, मूलधन क्या है जी? बयालीस सौ, दर कितना है जी? निकालना, और समय कितना? तीन बटे सौ। फिर से ऐसा ही सवाल, यानी कि भाई मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ बराबर किसके आया जी? आठ सौ बयासी के। अब यहाँ पर समझिए कितना निकल कर आएगा भाई, दो जीरो से दो जीरो कट गया, दो जीरो से दो जीरो कट गया। अब हम करते हैं भाई बयालीस दूनी चौरासी, यहाँ पर देखिए बयालीस दूनी चौरासी, बयालीस एकम बयालीस, तीन से काटेंगे, यानी कि आर की वैल्यू कितनी निकल कर आई जी? सात परसेंट, यानी कि सात परसेंट दर निकल, सात परसेंट क्या निकल कर आई मेरे भाई? वो दर निकल कर आई। चीजें समझ आई। एक और सवाल क्या है जी, बयासी सौ पचास की एक राशि पांच वर्षों में चौबीस सौ सत्तर का साधारण ब्याज प्राप्त करती है, वो कह रहा है इसका भी साधारण, यानी कि साधारण ब्याज दिया हुआ चौबीस सौ साधारण ब्याज। अब साधारण ब्याज क्या, मूलधन क्या होता है भाई? मूलधन साधारण ब्याज मूलधन गुणा दर, दर क्या जी निकालनी है समय और बटे सौ, ये होता। अब देखिए कैसे करेंगे, ध्यान से ध्यान से सब कैसे कटेंगे भाई, एक जीरो कोई दिक्कत नहीं। देखो आठ तिया चौबीस, देखो तीन पंजे पंद्रह, एक है और एक सात तीन, आठ सौ पच्चीस।
बात सुन में आ गई। अब हम करेंगे पाँच से आर की वैल्यू कितनी निकल कर आएगी, इस दो तीन में कर देंगे, यानी कि यानी कि ये क्या आया जी, छः परसेंट हमारा दर निकल। बात सुन में आ गई नहीं भाई, वो कह रहा दो चौबीस सौ पचहत्तर ब्याज है, वो कह रहा आठ सौ पचास मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। आर की वैल्यू कितनी निकल कर आई जी, वो छः परसेंट are की वैल्यू, are की वैल्यू कितनी निकल कर आई, छः परसेंट। किसी धनराशि पर बीस वर्षों के लिए प्राप्त साधारण ब्याज उस धनराशि का दो बटे पाँच है, तो वार्षिक दर कितनी, हमें बतानी है वार्षिक दर कितनी है। ध्यान से समझना मेरी बात भाई, बीस वर्ष यानी कि दो बटे पाँच, दो बटे पाँच होता है चालीस परसेंट, यानी कि भाई धनराशि का मूलधन का बीस वर्ष में कितना मिला भाई, बीस वर्ष में जो ब्याज मिला वो धनराशि का मिला जी कितना, चालीस परसेंट। तो एक वर्ष में ब्याज कितना मिला होगा जी धनराशि का, वो मिला जी दो परसेंट, और यही हमारी दर है। यानी कि वार्षिक दर कितनी निकल कर आई जी, दो परसेंट निकल कर आई। चीजें समझ आई, बात समझ आई, कोई दिक्कत या कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए यहाँ तक। एक और सवाल, किसी धनराशि पर दस वर्षों के लिए प्राप्त साधारण ब्याज उस धनराशि का कितना जी, दो बटे पांच है, यानी कि अब की बार वो कह रहा दो बटे पांच, यानी कि साधारण ब्याज कितना जी, दो बटे पांच, यानी कि वो कितना मिलता है जी, चालीस परसेंट मिलता। कितने वर्षों में जी, दस वर्ष में चालीस परसेंट मिला मूलधन। एक वर्ष में कितना मिला जी, एक वर्ष में मिला जी दस परसेंट मूल। बात सुन भाई, एक परसेंट मूलधन क्या आया जी, नहीं चार परसेंट, यानी कि भाई कितना आया चार परसेंट, यानी कि एक वर्ष में कितना निकल कर आएगा, वो निकल कर आया जी चार परसेंट, और चार परसेंट क्या निकल कर आए जी, हमारी वार्षिक दर निकल कर आई। तो ये रहे आज के सवाल मेरे भाई कुछ, उम्मीद करता हूं कि सारी चीजें समझ आई होंगी, और ऐसी वीडियो जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। जय हिंद मेरे भाई।